एक अलग प्रकार का देश हैं, कई प्रकार की संस्कूतियां, कई प्रकार की कलाएं, और कई प्रकार की भासाओं को मेल जोल यहाँ पर दिखाई पड़ता हैं। यह हमारी बहुत बड़ी ताकत है, हम सभी दुरुष्टी से एक संपन राष्ट हैं, अनेक भासाई एवं संस्कृतिया हमारी नक्यवल विरासत है, हमारी ताकत भी है, इसलिए हमें इसको आगे बढ़ाना है। संस्कृतिक वा भासाई विवीरता से बरे इस घवरोसाली देश में पूरब से पस्चिन और उत्तर से दखिन के बीच सद्यों से कई भासाओं ने संपर्क बनाए रखने का काम किया है, हिंदी इसमें प्रमूख भासा रही है। और ये योगदान जो हिंदी का है, इसको देश के कई नेताओं ने समय समय पर सराहा है। और हिंदी ने भारत को एकता के सुत्र में पिरोने का काम किया है। हिंदी भासा और बाकी सारी भारतिय भासाओं ने मिलकर भारत की सांस्कूरूतिक विवीत्ता को आगे ले जाने में बहुत बड़ा योगदान दी है। हिंदी के सबसे बड़ी सक्ति इसकी वैज्यानिक्ता, मौलिक्ता, सरल्ता, सुबोध्ता और स्विकारेता भी है। हिंदी भासा की विशेष्ता है कि इसमें जो बोला जाता है वो ही लिखा जाता है। हिंदी की इन विशेष्ताओं एवं सर्वग राहिता को ध्यान में रखते हुए भारतिय सम्विधान सभा ने 14 सित्यमबर 1949 को हिंदी को संग की राजबासा के रूप में अंगिकार किया। भारतिय सभ्यता संस्कृती और संसकारों की अविरल धारा मुख्य रूप से हिंदी भासा से ही जीवन तता सुरक्षित रह पाई है। हिंदी भासा ने बाकी स्थानिय भासाओं को भी बल देने का प्रयास किया है। हर राज्य की भासा को हिंदी ताकत देती है। हिंदी की स्थानिय भासा से नहीं रही ये पूरे भारत के जन्मानस में ज्यादे स्पष्ठ होने की जरूरत है। 26 जन्वरी 1950 को लागु भारतिय सम्विधान के अनुच्छे 343 में या प्रहवदान रखा गया कि संगी की राजबासा हिंदी वर लीपी देवनागरी होगी। अनुच्छे 351 के अनुसार भारत की अन्य भासाओं को प्रयुक्त रूप, शैली और पदों को आत्मसात करते हुए जहां आवसक है या वांशनी हो वहाँ उसके सब्द बंडार के लिए मुख्यत हो, संस्कूत से और गौनत हो, अन्य भासाओं से सब्द ग्रहन करते हुए हिंदी की सम्रुद्धी सुनिश्चित की जानी हैं, संविधानिक दाईतों का निर्वान करने के लिए आवस्यक है कि सरकारी कामकाज अनुवाद की अपेक्सा मुलरुप से हिंदी में किया जाएं और अन्य स्थानिय भासाओं में इसका अनुवाद किया जाएं, बारत सरक के सभी मंत्रालयों, विभागों, कार्यालयों, उपकर्मों तथा बैंकों इत्यादी के कार्यालय प्रमुखों यम वरिष्ट अधिकारियों से मेरा विनम्र आग रहे हैं कि स्थानिय भासाओं के साथ-साथ वे सरकारी कामकाज में मुल्ड रूप से हिंदी का प्रयोक करें ताकि कार्यालय के अन्य अधिकारियों वो कर्मचारियों को भी अपना कारिया हिंदी में करने की प्रेणा मिले। हुथ हुआ है और हिंदी प्रेमियों को प्रेणा भी मिल रही है। इससे देश की युवा पिड़ी भासा के साथ जूनने की और अगरसर हुई है। बस आवसकता इस बात की है कि आगामी पिड़ी को अधीक से अधीक सुतनाए हिंदी में उपलप्त कराई जाएं और उन्में ऐसे संसकार विक्सित किये जाएं कि वो मुल रुप से हिंदी भासा में काम करें। वर्तमान समय में कोई भी भासा सुचना प्रदोक्री के बिना पलवीत और पोशित नहीं हो सकती। राजबासा विभाग सुचना प्रदोक्री के माध्यम से राजबासा हिंदी का और अधीक प्रचार करने के लिए प्रतिबद्ध है और इस निशा में निरंतर कार्य कर रह प्रधान मंत्री जी के आत्म निर्भर भारत के अब्यान को आगे बढ़ाते हुए राजबासा विभाग दौरा हिंदी के लिए इट टूल्स सुद्रड करने का काम किया जा रहा है वोकल्फ और लोकल के अंतरगत किये जा रहा है सिकारियों में विभाग दारा निर्मित स्मूती आधारित अनुवाद टूल्स कंठस्त का विश्तार किया जा रहा है जिससे अनुवाद के क्षित्र में समय की बचत करने के साथ साथ एकरुपता और उत्रुष्टता भी सुनिश्चित की जा सके इसके अतरिक लीला हिंदी प्रवा, इमहासब्द कोस, मुबाइल एप्लिकेशन भी हिंदी प्रेमियों के लिए अत्यनत उप्योगी है राजवासा विभाग द्वारा इसरल हिंदी वाक्य कोस का विकास किया जा रहा है राजवासा हिंदी का प्रयोग बढ़ाने और कारियलेस तर पर हिंदी में लेखन को प्रुट्साहित एवं प्रेरिद करने में हिंदी ग्रुप पत्रिकाओं का विशेश महतो है राजवासा विभाग द्वारा बनाये गए कि पत्रिका पुस्तकाले के माद्यम से हिंदी के पाठक विभिन सरकारी संस्थानों द्वारा प्रकासित होने वाली इपत्रिकाओं से लाभानवित हो पाएंगे आज हिंदी दिवस के मौके पर मेरा यह कहना है कि सभी मंत्राले और सरकारी कामकाद में इन इटूल्स का अधिक से अधिक प्रयोक सुनिश्चित करें विगत कई महा से पुरी दुनिया अत्यन्त विशम परिस्तिसी से गुजर रही है प्रदान मंत्री जी के नेत्रूतों में भारत कोरोना महामारी से लड़ने में सफल रहा और इस लड़ाई में सभी राज्य सरकारों के साथ प्रत्यक्स नागरी को ने भी सहयोग किया है समय सेमय पर प्रदानमंत्री जी ने राष्टर को संबोधित कर देश की जनता को कोरोना महामारी से लड़ने के लिए संबल प्रदान किया कोरोना महामारी से उत्पन अप्रत्यासित संकट की स्थिती के कारण जन हीत को प्राथमिक्ता देते हुए इस और सिंदी दिन समारों का आयोजन नहीं किया जा रहा है लेकिन जिन मंत्रायलव, विभागो, संस्थाओ, बैंको, सरकारी उपक्रमो, नगर राजबासा कारियावन समीतियों ने पूरे वस्पूरी निष्ठा से हिंदी में स्रेष्ट कारे किया है और प्रतिष्टित राजबासा किर्ती पुरसकार जीते हैं उन्हें में अपनी और स बहुत बहुत बधाई देता हूँ, इसके साथ साथ हिंदी में मौलिक पूरसका लेखन और पत्रपत्रिकाओं में प्रकासित उट्टूष्ट लेखों के लिए प्रदान किये जाने वाले राजबासा गवरव पूरसकार विजयता भी बधाई के पात्र है ही, मैं आसा करता हूँ कि आप सभी पूरसकार विजयता यहीं से ठकेंगे नहीं, भविश्य में हिंदी के लिए कारे करने के लिए उच्च और अनुकर्णिय मांदन प्रस्तापित करते रहेंगे, यह प्रधानमंत्री जी की प्रेना थी कि देश इस आपदा को अवसर में परिवर्थित करे राजभासा विभाग ने भी इस आपसर का सकारात्मक उप्योग करते हुए, सुचना तकनिक का सहारा लिया और पहली बार वीडियो कॉनफरेंस जैसे ओनलाइन माध्यमों के जरिये बड़ी संख्या में इनिरिक्सक यह नगर राजभासा क्रियानवन समिती की बैठकों का राजभासा विभाग के प्रसिक्षण केंद्रिय हिंदी प्रसिक्षण संस्थान तथा केंद्रिय अनुवाद वीरो द्वारा पहली बार ऑनलाइन माध्यम से प्रसिक्षण कारेक्रमों का अविजन सुरू किया गया जिसमें परंपरागत क्लासरूम टीचिंग को परिवर आई तो है कि हम राजबासा संबंदित अनूदेशों का अनुपालन करें, तत्परता के साथ अनुपालन करें, हम सोयं मुलकारे हिंदी में करते हुए अधिकारियों, कर्मचारियों, राजबासा अधिनियों मों का अनुपालन सुनिशित कराए क्या कि आमजन सभी सरकारियों दनाओं वो कारेकरमों का लाब निर्बाद रूप से उठा पाए आए हिंदी दिवस के इस अवसर पर हम प्रतिगना ले कि हिंदी की उन्नती वो प्रगती की यात्रा पूरे समर्पन के साथ हम आगे बढ़ाते हुए हम सब मिलकर राजबासा हिंदी को सभी स्थानिय भासाओं के साथ में रखते हुए हिंदी के माध्यम से आत्मन निर्वर्ब भारत का निर्मान करेंगे इस मौके पर मैं देश के युवा को भी कहना चाहता हूं कि जब स्थानिय भासा में बोलने वाला साथी हो तब और कोई भासा का प्रयोक न करते हुए भारतिय भासाओं के प्रयोक का आगरा रखिये मैं अभी भाव को भी कहना चाहता हूं अपने बच्चों के साथ भारतिय भासाओं में बात करने की बात का संसकार डाले और अपनी भासाओं की यात्रा को हम आगे बढ़ा हैं। मैं हार्तिक सुपकामनाय देता हूँ भारत मता की जय।